है लो दोस्तों बहुत बहुत स्वागते आपका तरंगी जी आरेन में लाइक कीजीए, शेर कीजीए, साथ साथ चेनल को सबस्क्राइब जरूर कीजीए तो दोस्तों आज यस वीडियो में हम देखने वाले हैं बटरफ्लाइ मैजिक फूट प्रोसेसर देख सकते हैं यह जो food processor है और जो butterfly company है यह crompton की subsidiary company आती है तो देखते हम कि यह food processor है वो किस तरह का होने वाला है India's first full touch jar जो कि हम आगे वीडियो में देखने वाले है आप देख सकते हैं इसका model number और किस तरह से जो है यह power conserve करता है देख सकते आप जो food processor है made in India है कहा पर यह manufacturing होता है किस तरह से और दोस्तों आप देखते हैं इसके जो jar है वो किस तरह से हमको देखने को मिलते हैं ओपर एक cap लगा हुआ है देखिए आप इसका जो plastic है काफी sturdy है और यहापर एक grip लगा हुए जो कि काफी अच्छी quality के silicon से बना हुआ है दोस्तों अंदर की तरफ आप देख सकते इस तरह से blade है और एक blade जो है मिलता है जो कि चॉपिंग के काम आता है दोस्तों आप देख सकते हैं इसी तरह का एक और अटेच्मेंट आता है जो इस blade को लगाने के लिए हमरे काम में आने वाला है और एक blade मिलता है जो के आते का dough बनाने के लिए यूज होता है और एक छोटा जार है इसकी भी काफी अच्छी quality है प्लास्टिक की गरम मसाल अगिर आप भी सकते है और नीचे का जो portion आप देख रहे है दोस्तों इसके जो भी जार है तो aluminium का नीचे का portion बना हुआ है जो के काफी अच्छी quality का है और यह जार आप देख सकते हैं यही वह जार है जिसकी में बात कर रहा था कुल टच यानि आप कितनी भी देर तक अगर इस पर मसाला वगेरा पीसते हैं तो हाथ अगर आप लगाते तो यह होट नहीं हो दा प्लास्टिक आउक्टर लेयर जो इसकी प्लास्टिक इस वज यह नजर आए कि जो नट है यह थोड़ा सा लूज हो जाता है हर बार इसे बार बार जो है फिट करना पड़ता है और इस तरह से इसको हम अटेच कर सकते हैं जो के चौपिंग के काम आता है उसी तरह से यह आटा बनाने के गुनने के काम आता है दोस्तों तो इस तरह से तरह कोई डर्ट ना जाए इस तरह से इसे हम फिट कर सकते हैं अब इसके नीचे की तरफ अगर हम देखे तो दोस्तों यहाँ पर एक ओर लोड बटन हमें नजर आ रहा है जो कि अगर ज्यादा लोड हो जाए तो आटोमेटिक बन हो जाता है फिर उसे प्रेस करना पड़ता है ताकि मशिन दोबार आउन हो जाए रही नीचे देख सकते हैं और दोस्तों प्लास्टिक की जो क्वालेटि है वो काफी स्टरडी है आप देख सकते हैं इस तरह से इसके साथ जो है आपको टोटल फाइब जार मिलते हैं एक विस्किंग जार उसके इलावा और तीन चोटे जार आपको मिलते है और एक special chutney jar है जो के आपको red color का दिखाई दे रहा है और कुछ warranty card है तो इसके साथ जो है टू येर्स की जो है आपको warranty मिलती है और देखिए जो इसके नीचे का portion है वो आपको इस तरह से देखने को मिलता है और अंदर का भी आप देख सकते इस तरह से जो प्लास्टिक इसके handle वो भी काफी जो है strong है हाथ में लेने भी feel होता है रहे दिखिए आप किस तरह से जो है nut bolt से से फिट किया गया जो कि काफी अच्छी क्वालिटी लगती है प्राइस के हिसाब से नीचे का जो आप देख सिपते हैं पूर्शन पूरी तर अलॉमिनियम विल्ड है दोस्तों और स्ट्रॉंग काफी स्ट्रॉंग है और कुछ अटेच्मेंट इसके साथ आती है जो कि आपको आटा नीडिंग के दौरान कम में आ सकती है इसको आप इसे लगाए ताके आटा नीडिंग के दौरान डस्ट बहार की तरफ ना आ पाए तो करते मिक्सर कौन और आप सुनिये इसका साउंड किस तरह से है तो दोस्तों फुली स्विट पर चलाने के बाद भी जो मिक्सर का कैप है वह उपर से नहीं निकलता जिस तरह से फिलिप कार्ट पर कुछ रिवियूस में दिखाया गया है और छोटे जार को भी हम ट्राय करके देखते हैं कुछ यह चीजेस में हम पिसने की कोशिश करते हैं ताकि आपको पता चले किसकी ग्राइंडिंग किस तरह से होती है डालतेस में हम कुछ मसाले जैसे होती है और उसके इलावा ग्रीन चिली तो लीजे दोस्तों इसमें हमने कुछ मसाले डाल दिये हैं और अब करते हैं मिक्सर को फॉन और यह आपके सामने रिजल्ट काफी फाइन जो है मिक्सर ने इसे अच्छी तरह से चॉप किया है जो कि आप देख सकते और आप लगाते हैं जो आटा नीडिंग का अटेश्मेंट है जो कि काफी अच्छी कॉलिटी के प्लास्टिक के साथ अन्यदर आता है और इससे हमने अटेश करते हैं अब देखते हैं कि इस तरह से आटा नीडिंग करता है हमने इसमें फोड़ा साल्ट डाला है सही सोही तरीके से हमारा जो आटा है वो निड आ अप आटा हम इसमें डालते हैं दोस्टों और इसे बन कर देते हैं देख सकते आप जो उपर गैब दिवी है उस पर जो अटेश्मेंट हाई है इसके साथ वो लगा सकते है ताकि जो यह ड़स्ट आप बाहर निकलती भी देख रहे हो ना निकले इसाब से पानी डालते हुए देखिए दोस्तों इस तरह से जो है मिक्सर चलता है जो के काफी ठीक तरीके से आटे को नीट करता है तो देख सकते आप किस तरह से जो है इसके अंदर जो डो है वो तयार हो रहा है और थोड़ा सा जो है दोस्तों इसके अंदर हमें ऑईल डालना पड़ेंगा ताके जो आटा है वो बनने के बाद इस्टिक ना हो और इस दवरान जो मिक्सर का नॉइज है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है क्योंकि जो अटेच्मेंट लगी हुई है इसके अंदर बहुत सारे गेर बगेरा होते है जिसकी वज़े से जो साउंड है वो थोड़ा इंक्रीज हो जाता है दोस्तों करमटन की सबसेडियर कमपणी जो के बटर फला है काफी अच्छी कॉलिटी का देखने को मिलता है अगर आपको सेंट्रिफुगल जूसर की कोई जरूरत नहीं है तो दोस्तों आप इसे बिल्कुल खरीच सकते है जो के बहतर कॉलिटी में आता है दोस्तों वीडियो देखन